Hello friends, Kumar academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाइप और टंकी के पार्ट नंबर टू के बारे में। गाइस, मैथ्स की बहुत सारी वीडियोस और इसका पार्ट नंबर वन हम आपको ऑलरेडी करा चुके हैं। उन सारी वीडियोस का लिंक आपको प्लेलिस्ट के रूप में नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां जा कर के आप अपनी इच्छा अनुसार कोई सी भी वीडियोस मैथ्स की देख सकते हैं। और गाइस, आज के इस पार्ट में हमने थोड़ा सा लेवल इंक्रीज़ किया है, जिससे आपके कुछ एडवांस क्वेश्चंस भी तैयार हो सकें। तो गाइस, और ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हुए आते हैं आज के टॉपिक पर। तो पहला प्रश्न आ चुका है आपके सामने। यहाँ पर दे रखा है कि एक टब को नल ए 12 मिनट में और नल बी 15 मिनट में भर सकता है। यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद एक को बंद कर दिया जाए तो अकेले बी उस नल को कितने समय में भर देगा। सॉरी, यहाँ पर जो है बी दे रखा है कि बी उस टब को कितने समय में भर देगा। यह आपका क्वेश्चन यहाँ पर होना चाहिए था। तो देखिए, यहाँ पर आपके दो नल दे रखे हैं, एक तो पहला दे रखा है आपका ए और दूसरा दे रखा है आपका बी। ए यहाँ पर भर रहा है उस टब को 12 मिनट में और बी भर रहा है उस टब को 15 मिनट में। यदि हम यहाँ से इन दोनों का एलसीएम निकालें तो आ जाएगा आपका 15 दूनी 30 दूनी 60, 60 आपका यहाँ से एलसीएम आ जाएगा। 12 से जब इसे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 5 और 15 से जब इसे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा आपका चार। देखिए, अब इस क्वेश्चन को समझना है, यहाँ से आपकी स्टोरी स्टार्ट होती है। 60 लीटर पानी हमें पूरा करना है। 60 लीटर ये जो आया है, 60 लीटर आपका पानी यहाँ पर आया है। तो यहाँ पर एक बड़ी सी लाइन हम इस प्रकार से खींच लेते हैं, ठीक है। ये 60 लीटर है, कुल जो है इसकी जो यहाँ पर पानी कैपेसिटी है 60 लीटर यहाँ पर है। इस प्रकार से समझने की कोशिश करना। देखिए, यहाँ पर एक टब को नल ए जो है 12 मिनट में, बी उसे 15 मिनट में भर सकता है। यदि दोनों एक साथ खोल दिए जाएं और 3 मिनट के बाद ए को बंद कर दिया जाता है। देखिए, 3 मिनट बाद यदि ए को बंद किया जाता है तो 3 मिनट तक तो भाई वह दोनों साथ चले होंगे ना, दोनों साथ चले होंगे ना, क्योंकि यदि दो लोग हैं, 3 मिनट के बाद एक को किसी को रोका जाता है तो 3 मिनट तो साथ ही चले होंगे, ये तो क्लियर है। चलिए, तो यहाँ से हम पहले देख लेते हैं कि साथ यदि हम इसे चला रहे हैं तो 5 और 4, यहाँ पर देखिए ए जो है एक घंटे में, सॉरी घंटे में नहीं मिनट में, एक मिनट में 5 लीटर पानी भर सकता है, बी यहाँ पर 4 लीटर पानी भर सकता है। तो यहाँ से हम इन दोनों को ऐड कर दें तो एक मिनट में कितने लीटर पानी ये दोनों एक साथ भर सकते हैं, 5 और 4 9 लीटर। अब यहाँ पर ये देखिए 3 मिनट बाद बंद किया जा रहा है तो 3 मिनट तक तो साथ चलेंगे, अर्थात यहाँ से 9 तीन हो जाएगा आपका 27।
अर्थात 27 लीटर जो पानी है वह ये दोनों साथ साथ भर सकते हैं। क्लियर है, इतना समझ में आया। अब यहाँ पर हमारा कितना बचा, यहाँ पर बचा आपका तैंतीस, तैंतीस ही तो बचा। और नल कौन सा बचा, क्योंकि ए हमने यहाँ से बंद कर दिया, बचा आपका शेष बी। बी का कितना है, चार लीटर पानी एक मिनट में भर रहा है। तो हमें बताना है कि अकेले बी उस नल को कितने, नल नहीं टब को, बी जो है उस टब को कितने समय में भर देगा अकेले। तो देखिए तैंतीस हमारे पास बचा है, कितना तैंतीस, और चार के द्वारा हमें भरवाना है बी के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, तो चार अट्ठे होता है आपका बत्तीस, अर्थात आठ सही एक बटे चार यहाँ से आपका निकल के आ जाएगा। आठ सही एक बटे चार मिनट में बी जो है इसे बाकी को भर सकता है। बाकी जितनी टब बची थी आपकी भरने से उस पार्ट को यह बी अकेले भर देगा आठ सही एक बटा चार मिनट में। समझ में आया, क्लियर हुआ। चलिए और प्रश्न देखते हैं, यहाँ से आपका और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो देखिए अगला प्रश्न आपका यहाँ पर दे रखा है कि दो पाइप किसी टंकी को क्रमशः 20 मिनट और 25 मिनट में भर सकते हैं। यदि दोनों को बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोला जाए, बारी-बारी का मतलब हो गया एक मिनट के लिए ए चला जाता है, फिर उसे बंद कराया जाता है, उसके बाद में बी यहाँ पर चलाया जाता है, बारी-बारी से हो गया। खोला जाए तो पूरी टंकी कितने मिनट में भर जाएगी। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कोई भी दो नल आपके दे रखे हैं, ए और बी। ए जो है किसी टंकी को 20 मिनट में और बी जो है किसी टंकी को 25 मिनट में भर सकता है। यदि एलसीएम यहाँ से निकाला जाए तो 25 दूनी 50 दूनी 100 यहाँ से एलसीएम आ जाएगा। क्लियर है। देखिए एलसीएम कैसे निकालते हैं मैं आपको बहुत समय पहले इस वीडियो के माध्यम से बता चुका हूँ। ऊपर आई बटन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा यदि आपको नहीं आता है तब, वरना इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता, बहुत सिंपल होता है। देखिए 25 दे रखा है, 25 की 2 से गुणा करो, जो भी बड़ी संख्या होती है उसकी 2 से गुणा करो, कितना हो गया 50। अब हमें देखना होता है कि 50 जो है दोनों संख्या से कट रहा है नहीं कट रहा है, तो 50 की एक बार 2 से और गुणा कर दो, कितना हो जाएगा 100। अब देखो 100 जो है दोनों से कट रहा है तो वही इसका एलसीएम होता है। तो 20 पंजे होता है आपका 100 और 25 चौका हो जाएगा आपका 100। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर जो है देखिए ये 20 मिनट और 25 मिनट है, अर्थात ए जो है एक मिनट में 5 लीटर पानी भरता है और बी जो है यहाँ पर एक मिनट में 4 लीटर पानी भरता है। और भरना कितना है हमें 100 लीटर पानी हमें भरना है, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना। लेकिन यहाँ पर क्या है, बारी बारी से चल रहे हैं। यदि पहले एक बार 5 चलता है तो 4 यहाँ पर बंद है और 4 चलेगा। ऐसा नहीं कि एक साथ हम दोनों को खोल दें, 5 और 4 9 कर दें, ऐसा नहीं करना, बारी बारी से चल रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपका 100 लीटर पानी है। सबसे पहले हम कर लेते हैं 100 लीटर, ठीक है। यहाँ से जो यहाँ तक है आपका 100 लीटर पानी है। इतनी चीज़ आपको बात समझ में आई। चलिए अब इसके बाद में देखिए, माना हमने यहाँ पर एक मिनट के लिए चलाया ए को और दूसरे मिनट के लिए चलाया हमने बी को। यदि हम यहाँ पर पाँच और चार को ऐड करते हैं तो ये आपके दो मिनट का पानी निकल के आएगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पर एक मिनट में हम पाँच चार नौ लीटर पानी भर दें, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर जो नौ लीटर पानी हम भरेंगे दो मिनट में भरेंगे, क्योंकि बारी बारी से चल रहा है तो यार एक मिनट वो चलेगा और अगले मिनट वो चलेगा। तो यहाँ से दो मिनट में आप भर सकते हैं नौ लीटर पानी, ठीक है। तो इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर है हंड्रेड, तो हंड्रेड में से हम देखते हैं कि इससे कुछ कम रहे तो पानी हम कितने मिनट में भर सकते हैं। तो देखिए यदि हम नौ के ग्यारह से गुणा करते हैं तो होता है आपका निन्यानवे, अर्थात निन्यानवे हिस्सा आपका यहाँ से भर चुका है ग्यारह टाइम्स। लेकिन ये जो आपका ग्यारह है ना, ध्यान रखना, ये जो ग्यारह हमने इसकी गुणा की है, ये जो लगेंगे आपके बीस मिनट लगेंगे, क्योंकि ये जो है दुगना है, नौ जो है दुगना ही, तो भाई दो मिनट का कार्य है। हमने ग्यारह से इसमें गुणा की है, ग्यारह निन्यानवे, लेकिन ये आपका बाईस आएगा, बाईस मिनट आपके ये आ गए निन्यानवे को भरने में, ठीक है। इसके बाद में कितना बचा, एक ही तो बचा, तो एक को जो भरेगा पाँच भरेगा, समझ में आई, पाँच, तो एक बटा पाँच यहाँ से आ जाएगा और बाईस आपका यहाँ पर दे रखा है, तो बाईस सही एक बटा पाँच मिनट में आपकी पूरी टंकी भर जाएगी। समझ में आ गया, बाईस सही एक बटा पाँच मिनट में पूरी टंकी आपकी फिल हो जाएगी। समझ में आ गया। चलिए और देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पर क्या कह रहा है। तो अगला प्रश्न आपका यहाँ पर दे रखा है कि एक टंकी में दो छेद हैं, दोनों एक साथ खोलने पर टंकी छः घंटे में खाली हो जाती है। यदि पहला छिद्र उसे पंद्रह घंटे में खाली करे तो दूसरा छिद्र उसे कितने समय में खाली करेगा। देखिए माना यहाँ पर एक छिद्र हमारा ए दे रखा है, दूसरा यहाँ पर दे रखा है बी। यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि दोनों एक साथ खोलने पर, अर्थात ए प्लस बी हमें करने पर यह जो है उस टंकी को छः घंटे में खाली कर देता है। यदि पहला छिद्र अर्थात ए, ए की तो बात की जा रही है, पहला छिद्र हमने माना है ए और दूसरा माना है बी, उसे पंद्रह घंटे में खाली करे और दोनों जो मिला के खाली कर रहे हैं छः घंटे में और ए अकेला इसे कर रहा है पंद्रह मिनट में, मिनट में नहीं पंद्रह घंटे में। तो हमें यहाँ पर बताना है कि अकेला छिद्र बी इसे कितने घंटे में खाली कर सकता है। तो सबसे पहले ले लेते हैं हम इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, तो पंद्रह दूनी होता है आपका तीस और तीस ही आपका यहाँ से एलसीएम हो जाएगा। छः पंजे होता है आपका तीस और पंद्रह दूनी होता है आपका तीस, पाँच ही आ जाएगा, दो आपका आ जाएगा ये। अब देखिए यहाँ से हमसे पूछा किसका है, बी का, तो हम यहाँ से कैसे निकाल सकते हैं। देखिए यदि हम यहाँ पर इस इक्वेशन को सॉल्व करें, पहली में से यदि हम दूसरी को घटा दें तो हमारा बी निकल के आ जाएगा, आ जाएगा ना। तो पहला दे रखा है हमारा यहाँ पर पाँच और दूसरा दे रखा है आपका यहाँ पर दो, तो पहली में से जब हम दूसरी घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगा आपका तीन, तीन बचेगा और यहाँ पर जो है कुल पानी उसमें आ रहा है तीस लीटर और हमें भाई इसे अब सॉल्व कराना है तीन के द्वारा। तो तीन धाम होता है आपका तीस। तो कितने भाई बी जो है अकेला उसे दस घंटे में फिल कर सकता है। समझ में आए? ए इसे पंद्रह घंटे में करेगा और बी इसे दस घंटे में करेगा, दोनों मिलके करेंगे इसे छः घंटे में। क्लियर है? समझ में आया? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। इसी प्रकार से इस प्रकार के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए एक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है। इसमें कह रहा है कि तीन नल ए, बी और सी किसी टैंक को क्रमशः बारह, पंद्रह और बीस घंटों में भर सकते हैं यदि नल ए पूरे समय खुला रहे, अर्थात नल ए जो है यहाँ पर चल रहा है कंटिन्यूअसली, और बी और सी, देखिए यहाँ पर ए और बी नहीं होना चाहिए था, सॉरी, बी और सी होगा। बी और सी नल जो है बारी बारी से एक एक घंटे के लिए चल रहे हैं। यदि बी यहाँ पर एक घंटे चलता है तो सी यहाँ पर बंद कर दिया जाता है, और सी चलता है तो बी यहाँ पर बंद कर दिया जाता है, लेकिन ए आपका कंटिन्यूअसली चल रहा है। ठीक है, तो खोला जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी यह हमें यहाँ पर बताना है। तो चलिए इसे अब हम सॉल्व करते हैं। देखिए किस प्रकार से सॉल्व किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर आपके नल दे रखे हैं तीन, ए, बी और आपका दे रखा है सी। ठीक है, ए बी सी आपके तीन है जो भर रहा है बारह मिनट, और दूसरा है इसका पंद्रह मिनट, और तीसरा दे रखा है आपका बीस मिनट। ठीक है, इन तीनों का यदि हम यहाँ से एलसीएम निकालें तो बीस तिया होता है आपका साठ, तो साठ ही इसका एलसीएम यहाँ से आ जाएगा। बारह पंजे होता है आपका साठ, और पंद्रह चौका होता है आपका साठ, और बीस तिया होता है आपका साठ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मैं एक छोटी सी बात आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मेथड चेंज है। इसमें कह रहा है ए जो है पूरे समय के लिए चल रहा है। यदि हम यहाँ से कह दें कि एक घंटे के लिए नल चलाया जाए तो यहाँ से कुल कितने लीटर पानी निकलेगा? देखिए पाँच तो आपका ये कंटिन्यूसली चलेगा ही चलेगा। यदि हम बी को चालू रख रहे हैं, सी यहाँ से बंद रहेगा, तो पाँच और चार हो जाएगा आपका नौ, नौ लीटर हुआ। देखिए यहाँ से समझो नौ आपका यहाँ से हो गया। ठीक है, यदि हम कहें दूसरे मिनट यहाँ पर चलाया जाए तो यहाँ पर अब आपका बी बंद हो जाएगा लेकिन सी चालू हो जाएगा, लेकिन ए जो है आपका चलता रहेगा, चलेगा ना, क्योंकि ये कंटिन्यूसली लगातार चल रहा है। तो पाँच और तीन हो जाएगा आठ, ये दूसरे मिनट में आपका चलेगा आठ मिनट, समझ गए, दूसरे मिनट में ये चलेगा आठ मिनट। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, देखिए नौ और आठ हो जाएगा आपका सत्रह, सत्रह हो जाएगा। अर्थात यहाँ से हम कह सकते हैं कि दो घंटे में सत्रह लीटर पानी भरा जाता है इन तीनों नलों के द्वारा। यह बात सभी के समझ में आई? समझ में आई ना? क्योंकि देखिए ए जो है आपका सभी के साथ चलेगा, बी और सी यहाँ पर बारी बारी करके एक एक घंटे के लिए चलाए जाएंगे। तो यहाँ पर तीनों के द्वारा एक घंटे में नहीं दो घंटे में भरा जाएगा सत्रह लीटर पानी। यह बात मैं आपको समझाना चाह रहा था। अब देखिए यहाँ पर जो हमें कुल पानी भरना है वह भरना है हमें साठ लीटर। साठ लीटर पानी हमें फिल करवाना है इन तीनों के द्वारा। तो हमें बताना है कि कितने घंटे में टंकी फिल हो जाएगी। सत्रह को ध्यान रखना भाई, साठ लीटर मैं यहाँ पर बना देता हूँ। ठीक है, साठ आपका ये हो गया। देखिए इस प्रकार से ग्राफिकल ही बताना होता है। साठ लीटर आपका ये पानी है और हुआ कितना था हमारा, दो मिनट में सत्रह लीटर, ठीक है। तो देखिए सत्रह तिया होता है आपका इक्यावन, तो इक्यावन लीटर तो हमने यहाँ से इसे भर दिया, ठीक है। सत्रह तिया इक्यावन, ध्यान रखना सत्रह गुणे हमने किया है तीन, ठीक, सत्रह गुणे तीन। और इसके बाद में यहाँ से कितना बचा, यहाँ से बचा आपका नौ। अब देखिए नौ को कौन भरेगा, नौ लीटर पानी को कौन भरेगा, माना हमारा ए तो चल ही रहा है, इसके बाद में क्या चालू होगा, बी हमने यहाँ पर चालू किया तो पाँच चार हो जाएगा आपका नौ। अर्थात यदि हम इसे एक घंटे के लिए और खोल दें तो यहाँ पर जो है ये पूरा ख़त्म हो जाएगा कि नहीं, पूरा भर जाएगा भाई, नौ से नौ यहाँ पर कट जाएगा। समझ में आई ना, क्योंकि देखिए पाँच तो आपका चल ही रहा है, बी आपका दे रखा है चार लीटर, ठीक, पाँच चार होता है नौ और नौ ही हमें भरना है, तो एक घंटा आपका यहाँ से आ जाएगा और तीन देखिए आपका यहाँ से आया है, लेकिन ये तीन नहीं है क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था कि सत्रह जो है दो मिनट में चल रहा है, ठीक है, हमने तीन चलाया तो तीन का हमें दुगना करना पड़ेगा क्योंकि सत्रह जो है दो के बराबर है, तो सत्रह का यदि हम तीन गुना करते हैं तो तीन होगा यहाँ पर छः के बराबर, ठीक है, और एक घंटा आपका निकल के आया यहाँ से तो छः और एक हो जाएगा आपका सात। यह चीज़ समझ में आई? देखिए यदि यह चीज़ नहीं समझे तो आंसर आपका हंड्रेड परसेंट गलत हो जाएगा। तो यहाँ से इसे जो घंटा लगेगा पूरी टंकी को भरने में सात घंटे लगेंगे। समझ में आ गया? सबकी समझ में आया ना? चलिए तो दोस्तों इसी के साथ आज की हमारी ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं, और यदि पसंद आई हो तो लाइक करके बिल्कुल जाएं। और आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री होता है और इससे हमें थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिलता रहता है वीडियोस को बनाने के लिए। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही था, बहुत जल्द ही मिलेंगे अपनी अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।